देश का सबसे स्वच्छ शहर इंदौर, देश की आर्थिक राजधानियों में से एक गिना जाने वाला शहर इंदौर, मद्दबदेश के निश्चित रूप से आर्थिक राजधानी इंदौर ही है, करोडों का व्यापार होता है, आज धन 13 का दिन है, निश्चित रूप से कहा जाए कि धन चारो तरफ से बरसता हुआ नजर आता है दो साल करोना के बाद हमने देखा कि इस बार बाजार गुलजार नजर आते हैं मैं इस वक्त बरतन बाजार में मौजूद हूँ और बरतन बाजार की रौनक आप देखिए जिधर भी नजर डालता हूँ ग्रहकों की लाइन नजर आती है कापिट्स लगाए गए है तो वेलकम दग कस्टमर्स को वेलकम करने के लिए इस पूरे लाइन में इस पूरे बरतन बाजार में कापिट लगाए गए हैं स्पेशल ओफस चल रहे हैं खूबसूरती के साथ दुकानों को सजाया गया है और निश्यत स्वीरों को देखते हैं तो महसूस होता है कि सोने शांदी के वरतन यहां रखे हैं इतनी चमक इस बाजार में नजर आती है शॉप औरनर्स मेरे साथ में हैं बट अगेन मैं आज ओनर नहीं पूछूंगा इस बार आज यंग्स्टेर बताईए क्या माहल है इस बार दिवाल पापस से एक्साइटमेंट आ गया है लोगों के अंदर और फेस्टिवल फील आ रहा है इस बार पूरा जो आसपस माहल है उसको देखकर और निश्यत रूप से इस बार सब बहुत अच्छे से दिवाली बनाएंगे ग्रहाकी कैसे जारे ग्रहाकी भी बहुत अच्छी है प पिछले साल सालों की कमपैरिशन मेहंगाई है मैं अपने घर के बज़र पर भी गड़बड हो जाती है कि महंगाई बिल्कुल हो जाती है ना मेहंगाई के कारण तो अभी तो सभी चीद का रेट बड़ा हुआ दाम पर कि इस बार लग रहा है कि लोगों में उत्सा है और ग सब्सक्राइब करोना था तो बिल्कुल सब कुछ लग नहीं रहा था पाके इस साल तो बहुत उस्ता है हमें भी मेहंगाई का सर महंगाई का तो रहा थोड़ा थो इस थोड़ा हो ही एक्साइटमेंट वही है करना तो पढ़ेगा बच्चे हैं तेवारें तेवार से बढ़कर तो कुछ नहीं है सर इंदोरो जस्वा तो है हम जो भी करते हैं उससा के साहथ करते है बिल्कुल सार इंदौर के हैं ना इसलिए उससादों बनता है इंदौरियों में तो चलिए देखिए बच्चों का भी एक्साइटमेंट हो सकता है मैं बच्चों से भी फिर वही सवाल पूछ लेता हो बिटू कपड़े मिल गए लेकर आये अचा अब ममी के साथ में शॉपिंग कर रहे हो क्या क्या ले लिया अभी कपड़े और अभी बरता नी लिये हैं इस बार लग रहा है कि जम के दिवाली मनेगी क्योंकि दो साल से अच्छे से नहीं मनी थी करोना के चक्कर में करोना की वजह से लोग यह कह सकते हैं कि दो साल हो गए थे इंतजार कर रहे थे कि ठीक से दिवाली बना एक बार फिर मैं तस्वीर दिखाऊंगा आपको इसी बरतन बाजार की इंदौर शहर का यह बरतन बाजार अपने आप में फेमस और फेमस इस बात के लिए नहीं है कि यहां अच्छे बरतन और अच्छी चीज़े मिलती एची वरायटी बलकि इस बात के लिए फेमस है कि यहां गरहकों को भगवान माना जाता है और इस जगा Jadi पर गरहकों को मान बनना हुआ है वीरेन राइकवार के साथ मैंतिया आप शेक इंडिया न्यूज इन दौर